देखिए, अभी जो Johnny Depp और amber heard के बीच में जो कोर्ट केस चल रहा था, ये कोई डाइवोर्स का केस नहीं था। डाइवोर्स तो इनका 2017 में हो चुका था। ये जो केस था ये defamation का केस था। लेकिन defamation के केस तो सेलिब्रिटीज आए दिन करते रहते हैं, तो इस defamation केस में ऐसा क्या था जो पूरा वर्ल्ड इसकी बात कर रहा था, और इस defamation केस का इनके पुराने डाइवोर्स केस से क्या लिंक था और यूके के केस से क्या रिलेशन था, ये सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज तो यह है कि defamation होता क्या है। defamation का मतलब है कि झूठ बोल के किसी की रेपुटेशन गिराना। अगर वो बात सच है तो ये कोई defamation का केस नहीं बनता, बल्कि एक सच है, और अगर वो बात झूठी निकलती है तो कोर्ट के अंदर ये defamation का केस बनता है। आप लोगों ने भी बहुत बार सुना होगा कि एक आदमी ने एक करोड़ या फिर दो करोड़ का मानहानि का दावा कर दिया, तो इन सारी चीजों में पैसे का क्या लेना देना होता है। आप मान लो कि मेरी एक कॉफी की शॉप है और बहुत ही अच्छी चल रही है और महीने का दो लाख रुपए मैं उससे कमा रहा हूं। एक दिन कोई आता है और कहता है कि ये जो कॉफी बना रहा है इसमें एक ऐसी चीज मिलाता है जिससे हेल्थ पे असर पड़ता है। अब जो मेरी दो लाख की सेल है महीने की वो एक लाख हो जाती है, तो किसी एक आदमी के बोलने से मेरा एक लाख रुपए का नुकसान हो गया। तो इस तरह से कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच का गलत इस्तेमाल ना करे, तो कॉन्स्टिट्यूशन ने राइट दिया है कि आप उसके खिलाफ defamation का केस डाल सकते हैं। अब जो भी उसने आपके खिलाफ बोला है, अगर आप कोर्ट में गलत प्रूव कर देते हैं उस चीज को कि ये जो चीज इसने बोली है ये गलत है, तो जो भी आपके पैसे का नुकसान हुआ है वो उसको आपको देना होगा। और कुछ कंट्रीज में तो अलग से सजा भी मिलती है। अभी आगे आगे ये जो चीज मैं बता रहा हूं उसका इससे रिलेशन है। देखिए, Johnny Depp और amber heard ये दोनों एक्टर्स हैं जो कि 2009 में द रम डायरी एक मूवी है उसके सेट पे पहली बार मिले थे, और 2012 से रिलेशनशिप में आने के बाद 2014 में इन्होंने एंगेजमेंट की, 2015 में शादी की और शादी के 15 महीने बाद डाइवोर्स फाइल कर दिया। 2017 में ये लोग अलग हो गए। ये जो डिटेल्स मैं दे रहा हूं आपको, ये जब इन्होंने डाइवोर्स फाइल किया था उसमें इन्होंने कोर्ट को ये सारी डिटेल्स दी थी डेट वाइज। लेकिन जो डाइवोर्स हुआ था इतनी आसानी से नहीं हुआ था। amber heard ने कोर्ट में एलिगेशंस लगाए थे कि Johnny Depp इनके साथ violence करते हैं और ज्यादातर नशे की हालत में रहते हैं। वहीं Johnny Depp का कहना था कि इनको मेरे पैसों में से शेयर्स चाहिए, इस वजह से मुझ पर ये आरोप लगाए जा रहे हैं। तो ये केस आगे चलता है और डाइवोर्स सेटलमेंट के लिए Johnny Depp को आखिरी में सेवन मिलियन डॉलर देने पड़ते हैं। ये केस खत्म होने के बाद मीडिया में काफी बातें चलने लगी कि amber heard एक छोटी सी एक्ट्रेस थी, पहले सपोर्टिंग रोल में आती थी, लेकिन Johnny Depp से मिलने के बाद ये एक लीड एक्ट्रेस बन गई और अब इनको सेवन मिलियन डॉलर भी मिल गए। तो इस चीज को लेकर amber heard ने अनाउंस किया कि सेवन मिलियन डॉलर जो इस केस में जीती हैं ये डोनेट कर देंगी, जिसमें एम्बर ने कहा कि 3.5 मिलियन डॉलर ये ACLU, American Civil Liberty Union और बाकी 3.5 million CHLA, Children's Hospital Los Angeles को डोनेट कर देंगी। Johnny Depp ने कहा कि डायरेक्ट एनजीओ के अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर देंगे, जिसके लिए amber heard ने मना कर दिया कि इससे इनको टैक्स बेनिफिट मिलेगा जो कि ये नहीं चाहती हैं। 2017 में जो डाइवोर्स का केस होता है खत्म हो जाता है और amber heard इलॉन मस्क को डेट करने लगती है और दोनों अलग हो जाते हैं। और इस केस में एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट साइन होता है जिसमें यह मेंशन होता है कि दोनों में से कोई भी डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, रिटर्न या फिर वर्बली इस रिलेशन या एक दूसरे के बारे में कुछ भी नहीं बोल सकते। 2018 में यूके के अंदर एक न्यूज एजेंसी है, न्यूज ग्रुप न्यूज़पेपर, जो कि द सन की पब्लिशर है, इसने एक आर्टिकल पब्लिश किया कि जेके रोलिंग कैसे एक वाइफ बीटर को अपनी फिल्म फैंटास्टिक बीस्ट में कास्ट कर सकती है।
मूवी यूके बेस्ड थी और इस चीज का काफी प्रेशर पड़ा जॉनी डेप को मूवी से निकालने का। ये सब देख के Johnny Depp news group newspaper के ऊपर केस कर देते हैं यूके के अंदर। यूके में केस चलता है और जॉनी डेप का जो डाइवोर्स का केस था यूएस के अंदर, उसको बेस बना के कोर्ट ने यह कहा कि चौदह एलिगेशंस में से बारह एलिगेशंस ट्रू हैं और न्यूज ग्रुप ने जो ये कहा है कि ये वाइफ बीटर है, ये एक्चुअल में एक फैक्ट है और जॉनी डेप ये केस हार जाते हैं और इस केस को चैलेंज करने के लिए भी मौका नहीं दिया जाता इनको। इसके बाद जॉनी डेप को फैंटास्टिक बीस्ट मूवी से रिजाइन करने को बोला जाता है और ये वो नोट है जिसको सोशल मीडिया पे पोस्ट करके जॉनी डेप मूवी छोड़ देते हैं। इसके बाद इनकी रेपुटेशन काफी खराब होती है, इनके करियर में भी डाउनफॉल आता है, इनका नाम काफी प्रोजेक्ट से रिमूव किया जाता है। देखा जाए तो जॉनी डेप कोर्ट में बार बार हार रहे थे। देखिए, अब मैं जिस पोस्ट के बारे में बात करने जा रहा हूं, इस पूरी कंट्रोवर्सी की जड़ है वो। दिसंबर 2018 में वॉशिंगटन पोस्ट ने एक ऑपेड पब्लिश किया जो कि amber heard ने लिखा था। देखिए, जैसे न्यूज़पेपर के सीनियर एडिटर्स और पब्लिशर्स होते हैं जो कि एडिटोरियल लिखते हैं, ऐसे ही ओपेड होता है। बस ओपेड में इंडिविजुअल्स अपने थॉट लिखते हैं, इसमें न्यूज एजेंसी के व्यूज नहीं होते हैं, इनके रिपोर्टर्स इन्वॉल्व नहीं होते हैं। इसमें amber heard ने लिखा कि मैंने वायलेंस के अगेंस्ट स्टैंड लिया और सोसाइटी का प्रेशर झेला, जो कि अब चेंज होना चाहिए। दो साल पहले मैं डोमेस्टिक वायलेंस और अब्यूज को रिप्रेजेंट करने वाली पब्लिक फिगर बन गई, जिसके लिए मैंने पूरी सोसाइटी का एग्रेशन फेस किया। मैंने बहुत करीब से देखा है कि कैसे इंस्टीट्यूट्स प्रोटेक्ट करते हैं उन आदमियों को जो अब्यूज करते हैं औरतों को। अब देखिए, इस पूरे आर्टिकल में जॉनी डेप का नाम कहीं मेंशन नहीं था, लेकिन जब इनका डाइवोर्स हुआ था तो उस टाइम पे इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया था कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंसल्टिंग रिमार्क एक दूसरे पे नहीं कर सकते। और इस पोस्ट में स्पेसिफिकली दो साल मेंशन था। दो साल ये वही टाइम था जब amber heard ने डाइवोर्स फाइल किया था। जिस तरह से लिखा गया था कोई भी आइडिया लगा सकता था कि जॉनी डेप की बात हो रही है, क्योंकि amber heard की खाली एक ही शादी हुई थी, उनकी दो तीन शादियां नहीं हुई थी। और जैसे ही आर्टिकल पब्लिश हुआ 2019 में वर्जीनिया के कोर्ट में जॉनी डेप ने केस फाइल कर दिया। वर्जीनिया में इसलिए किया क्योंकि वॉशिंगटन पोस्ट का जो सर्वर है वो वर्जीनिया में बेस्ड था। इस केस में जॉनी डेप ने amber heard को एक्यूज किया कि इस आर्टिकल की वजह से उनकी इमेज स्पॉइल हुई है और कई प्रोजेक्ट जैसे कि फैंटास्टिक बीस्ट और पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन जैसे बड़ी मूवी से हाथ धोना पड़ा है और 50 मिलियन डॉलर का डैमेज क्लेम किया। जैसे ही जॉनी डेप ने amber heard के ऊपर 50 मिलियन डॉलर का केस डाला defamation का, amber heard ने भी 100 मिलियन डॉलर का केस डाल दिया जॉनी डेप के ऊपर। अब आप कहोगे कि जॉनी डेप ने तो वॉशिंगटन पोस्ट था, उसमें जो आर्टिकल था उसकी वजह से defamation केस डाला, ये amber heard ने 100 मिलियन डॉलर का केस किस वजह से डाल दिया? देखिए, जॉनी डेप के लॉयर ने तीन स्टेटमेंट दिए थे जो कि डेली मेल एक न्यूज़पेपर है जिसमें पब्लिश हुए थे, जिसमें इन्होंने कहा था कि amber heard और उनके फ्रेंड ने फेक वायलेंस के केस लगाए हैं अपने फायदे के लिए। ट्विटर पे भी एक पिटीशन चला जिसमें amber heard को एक्वामैन मूवी से निकालने की मुहिम चली, उसका ब्लेम भी एम्बर ने जॉनी डेप के ऊपर ही डाला। इस चीज को बेस बना के 100 मिलियन डॉलर का defamation केस डाला amber heard ने जॉनी डेप के ऊपर। देखिए, अब आप सोच रहे होंगे कि amber heard ने अचानक से वॉशिंगटन पोस्ट के अंदर ये आर्टिकल क्यों लिखा, तो ये ऐसे ही आर्टिकल नहीं लिखा था, ये बहुत ही सोच समझ के amber heard ने आर्टिकल लिखा था। देखिए, जैसा कि मैंने पहले बताया था कि जब amber heard का डाइवोर्स हुआ था तो सेवन मिलियन डॉलर में सेटलमेंट हुआ था और ये seven million dollar Amber Heard ने कहा था कि ये दो चैरिटीज ACLU और CHLA को डोनेट करेंगी। जब ये अनाउंसमेंट amber heard ने की तो ACLU ने amber heard को अपना वुमेन राइट का एम्बेसडर बना दिया। और ये जो वॉशिंगटन पोस्ट का आर्टिकल था जिसकी वजह से इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई, ये बाद में पता चलता कि amber heard ने लिखा ही नहीं था, ये ACLU ने लिखवाया था। रॉबिन जो कि कम्युनिकेशन स्ट्रेटेजिस्ट है ACLU में, इन्होंने इस आर्टिकल का पहला ड्राफ्ट नवंबर 2018 में बनाया था। उसके बाद amber heard की लीगल टीम ने इसको दोबारा चेक किया, कुछ एडिट्स किया और इसको फाइनलाइज किया। और ऐसा करने से ACLU और amber heard दोनों का फायदा होना था। इस आर्टिकल के थ्रू ACLU अपने एम्बेसडर की एक पॉजिटिव इमेज बूस्ट करके अपना फायदा करवाना चाह रहा था और वहीं दूसरी तरफ amber heard अपनी मूवी एक्वामैन के आने से पहले एक हाइप बनाना चाहती थी, तो एक तरह से म्यूचुअल बेनिफिट डील थी। इनफैक्ट amber heard ने ACLU को रिक्वेस्ट करके इस आर्टिकल की पब्लिशिंग डेट एक्वामैन की रिलीज डेट के जितने पास हो सके उतना पास करने को कहा। ACLU और amber heard दोनों को डर इसलिए नहीं लग रहा था क्योंकि Johnny Depp back to back court में इनके सामने केस हार रहे थे। ये केस जब स्टार्ट हुआ तो Johnny Depp के जो लॉयर थे उनको कोर्ट ने हटा दिया था क्योंकि कुछ एग्रीमेंट थे जो कि पब्लिक नहीं करने थे, लेकिन उनके लॉयर ने पब्लिक कर दिए थे। उनकी जगह आई थी कैमिली, जिनकी क्रॉस एग्जामिनेशन बहुत ज्यादा वायरल हुई, इनके वीडियो बहुत वायरल हुए। ये केस इतना हाई प्रोफाइल था कि रेड बबल और एसटीसी जैसी कंपनी थी, इन्होंने प्रॉपर मर्चेंडाइज लॉन्च की, इनकी सेल आसमान छू रही थी। जब ये केस स्टार्ट हुआ तो सबसे पहला डिस्कशन यही हुआ कि सेवन मिलियन डॉलर जो सेटलमेंट के Johnny Depp ने दिए थे उसका हुआ क्या। अगस्त 2016 में amber heard ने कहा था कि वो 3.5 मिलियन ACLU और 3.5 मिलियन CHLA को डोनेट करेंगी। मार्च 2021 में CHLA से पूछने पे यह पता चला कि एम्बर ने आउट ऑफ 3.5 मिलियन डॉलर सिर्फ two lakh fifty thousand dollar ही डोनेट किए थे। दिसंबर 2021 के बाद ACLU ने कंफर्म किया कि 2018 के बाद एम्बर ने पैसे देना ही बंद कर दिया। 2018 से पहले इन्होंने 1.3 मिलियन डॉलर दिए थे, जिसमें से three lakh fifty thousand dollar direct Amber Heard से आए थे, one lakh dollar direct Johnny Depp से आए थे और eight lakh fifty thousand dollar donor advise fund से आए थे। इसको बताया जाता है कि ये इलॉन मस्क ने पे किए थे। इसको लेके इलॉन ने ट्वीट भी किया था और ईमेल लीक होने पे यह भी पता चला कि इलॉन ने मीटिंग की थी ACLU से। और जब ये सारी चीजें कोर्ट में सामने आई तो amber heard ने कहा कि Johnny Depp के केस की वजह से ये सिक्स मिलियन डॉलर फीस दे चुकी हैं अभी तक, इसलिए बाकी पेमेंट नहीं दे पाई हैं। इसके बाद Johnny Depp की टीम ने amber heard की जो गर्लफ्रेंड थी तस्या वैन, उसका केस भी उठाया जहां पे amber heard अरेस्ट हुई थी फिजिकल असॉल्ट करने की वजह से, लेकिन इसको amber heard और उनकी गर्लफ्रेंड दोनों ने मना कर दिया कि वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। इसके बाद Johnny Depp ने बताया कि 2015 में जब ये ऑस्ट्रेलिया में थे तो इनके लॉयर ने एक एग्रीमेंट बनाया था कि अगर डाइवोर्स होता है दोनों के बीच में तो पैसे किस तरीके से मैनेज होंगे। और ये बात एम्बर को इतनी ज्यादा बुरी लग गई कि एम्बर ने इनके ऊपर बॉटल फेंक के मारी, जिससे Johnny Depp की फिंगर कट गई। इसके बाद amber heard की रिकॉर्डिंग सामने आई जिसमें उन्होंने एक्सेप्ट किया कि उन्होंने Johnny Depp को हिट किया है। ये इमेज मैं लगा दे रहा हूं, आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा। वहीं amber heard ने कहा कि 2013 में पहली बार इनके साथ violence हुआ जब उन्होंने Johnny Depp के टैटू का मजाक उड़ाया था। जॉनी एकदम ड्रंक थे और ये बात उनको इतनी बुरी लग गई कि उन्होंने violence किया उनके साथ। इसके बाद दूसरा violence जो इनके साथ हुआ था वो प्राइवेट प्लेन में हुआ था 2014 में। इसके बाद एम्बर ने यह भी बताया कि उनके चेहरे पे निशान पड़ गए थे क्योंकि Johnny Depp ने Phone फेंक के मारा था एक बहुत बड़ी लड़ाई की वजह से।
उस पर्टिकुलर इंसिडेंस पे एलए की पुलिस भी आई थी, इन्वेस्टिगेशन किया उन्होंने और उन्होंने बताया कि ऐसा कोई इंसिडेंस हुआ ही नहीं था। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट गवाही थी मॉर्गन की। आपने इनकी वीडियो देखी होगी कोर्ट में बयान देते हुए। इस वीडियो पे बिलियंस में व्यूज गए थे। ये मॉर्गन है टीएमजी के एम्प्लॉय। इन्होंने ये कहा कि 2016 में इनको बताया गया कि amber heard कोर्ट से बाहर आएंगी तो वो अपना फेस साइड में करेंगी, तब उनकी एक पिक लेनी है, उसमें उनके चेहरे पे निशान होगा चोट का, वो कवर करना है। ये चीज मॉर्गन ने कोर्ट में बताई कि मॉर्गन ने जब फोटोग्राफर्स भेजे तो सेम वैसा ही हुआ, एम्बर ने साइड में फेस किया, उनके चेहरे पे निशान थे और ऐसा लग रहा था जैसे एम्बर को मारा गया है। इसके बाद ब्रायन, जो कि यूएस फॉरेंसिक के सीईओ हैं, इन्होंने प्रूव किया कि हर्ड की लीगल टीम ने जो इमेज सबमिट की थी जिसमें इनके फेस पे चोट के निशान थे वो भी एडिटेड थी। और इसमें कोर्ट ने यह कहा कि ये जो तीन स्टेटमेंट amber heard ने पोस्ट किए थे वॉशिंगटन पोस्ट में, इन तीनों ही स्टेटमेंट को Johnny Depp ने प्रूव कर दिया है कि इन स्टेटमेंट से इनको डिफेम किया गया है और इससे इनको काफी नुकसान भी हुआ है। ये स्टेटमेंट गलत है और ये पता होने के बावजूद भी amber heard ने ये स्टेटमेंट वॉशिंगटन पोस्ट में पोस्ट करवाए। इसलिए कोर्ट ने amber heard को 10 मिलियन डॉलर कॉम्पनसेशन देने को कहा Johnny Depp को, और इस कॉम्पनसेशन के अलावा इनके ऊपर प्यूनिटिव डैमेज भी लगाए गए। प्यूनिटिव डैमेज का मतलब है कि आपने जो गलती की है उसकी सजा का भुगतान। वैसे तो 5 मिलियन डॉलर देने होते हैं प्यूनिटिव डैमेजेस में, लेकिन वर्जीनिया स्टेट लॉ की लिमिट की वजह से 3.5 लाख डॉलर ही देने होंगे एम्बर को। ये तो Johnny Depp ने जो क्लेम किया था उसका वर्डिक्ट था। अब जो amber heard ने क्लेम किया कि उनकी भी रेपुटेशन डैमेज हुई है डेली मेल में आर्टिकल की वजह से, उस पर कोर्ट ने बोला कि तीन में से एक स्टेटमेंट amber heard ने प्रूफ कर दिया है, उससे उनको नुकसान हुआ है। और Johnny Depp के लॉयर ने ये जानते हुए कि ये स्टेटमेंट गलत है उसके बाद भी ये पोस्ट करवाया, इस वजह से इस एक स्टेटमेंट की वजह से इनको कॉम्पनसेशन मिलेगा amber heard को, जिसका अमाउंट है 2 मिलियन डॉलर, लेकिन कोई प्यूनिटिव डैमेजेस नहीं दिया।